बीजेपी महिला मोर्चा ने नारी सम्मान में कारिक्रम रखा जिसमें पूर विधायक ताराचंद्र बावर्या ने कमलात पर हमला बोला और पूर विधायक ने कहा कि कमलात ने हमेशा बहन बेटियों का अपमान किया है वे ना तो सरकार में हैं ना तो शासन में हैं फिर किस ह हुआला कांड में जब कमणनात्म का नाम सामने आया तो अन्हों और इस्टी वादे कर अपनी पत्न को चुना बाभय था लेकिं जैसे ही अधालत ने उन्हें हवाला कांड मामले में बरी कर दिया तो नात ने पत्नी का इस्तिवा दिलवा कर स्वैम सांसत बन गए जब इस ग्रक्ती ने अपनी पत्नी तक का सम्मान नहीं किया तो फिर बाकी महिलाओं का क्या सम्मान करेगा ये सिर्फ जूटे वादे करते हैं तारचन बावरे ने काया कि कांग्रेस ना तो सरकार में हैं और ना शासन में फिर भी ये लोग किस हिसाब से महिलाओं का फॉर्म बढ़ा रहे हैं मैं कमलाजी से पूचरा जाता हूँ उनने इस तो पच्चासी से आप चिंदवाले जिले लगी जब शण्वाले की दिलेols के दिलो सांस बता दिया और एक रोसन ऐसा आया कि हवाला कांग हुआ जिले की जंता ने उनके नाम पर उनको बोड़ दे दिया लेकिन जैसी हमारा कान बरी होते हैं तो वो पतिनी का रियान गराकर नारी सक्ति का अफमान करते हैं मत्यप्रदेश की महिलाओं के आर्थिक सशक्ति करण के उद्धिश से समवेदंशिल मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चौहान द्वारा मुख्यमंत्री लारली बहना योजना का उपहार सभी पात्र महिलाओं को दिया गया है इसके तहद उन्हें प्रतिमाह एक हजार रुपे दिये जाएंगे ये राशी सीधे उनके बैंक खातों में पहुँचाई जाएगे योजना की प्रत्रिया बहसरल और निशुल को है योजना से जुड़ने के लिए बहनों को कहीं भटकने की आवश्यक्ता भी नहीं है दस जून को पहली किस्त बहनों के खाते में आजाएगी एक हजार रुपेया की पहली किस्त योजना से जुड़ी अधिक जानकारी हेल्प लाइन डंबर 0755 2700800 एवं वेबसाइट cmlaadlibehna.mp.gov.in पर ब्राप्त की जा सकती है वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक विश्लेश हम करते हैं सट्यका अनवेशा दखल नियूज आपके हक्रे आप देख रहे हैं दखल नियूज